Ratan Tata भारत के सबसे सम्मानित और सफल उद्योगपतियों में से एक हैं। उनका जन्म 28 दिसंबर सन 1937 को मुंबई में हुआ था। वे टाटा समूह के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं और उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने न केवल भारत में बल्कि वैश्विक स्तर पर भी अपनी पहचान बनाई है। Ratan Tata के नेतृत्व में कंपनी ने कई बड़े अधिग्रहण किए हैं, जैसे कि जैगुआर लैंड रोवर और कोरस स्टील, जिससे टाटा समूह का विस्तार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी हुआ। Ratan Tata का पालन पोषण उनकी दादी नवाजबाई टाटा ने किया, क्योंकि उनके माता पिता का तलाक हो गया था जब वह छोटे थे। उन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा मुंबई के कैथेड्रल और जॉन कॉनन स्कूल में की और बाद में अमेरिका के कार्नेल यूनिवर्सिटी से आर्किटेक्चर और स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में डिग्री प्राप्त की। इसके बाद उन्होंने हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से एडवांस मैनेजमेंट प्रोग्राम किया। सन 1961 में Ratan Tata ने टाटा समूह में शामिल होकर अपने करियर की शुरुआत की। शुरुआती दिनों में उन्हें कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने Tata group के विभिन्न प्रोजेक्ट्स में योगदान देना शुरू किया। 1991 में उन्हें टाटा हाँ 1991 में उन्हें टाटा सन्स का चेयरमैन नियुक्त किया गया और उन्होंने अपने नेतृत्व में कंपनी को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। Ratan Tata ने टाटा समूह को एक वैश्विक ब्रांड बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनके कुछ बड़े योगदान हैं, जैसे कि Ratan Tata ने भारत के आम आदमी के लिए सस्ती कार बनाने का सपना देखा और इस सपने को पूरा करते हुए उन्होंने दुनिया की सबसे सस्ती कार टाटा नैनो लॉन्च की। उनके नेतृत्व में टाटा ने जैगुआर लैंड रोवर और कोरस स्टील जैसी बड़ी विदेशी कंपनियों का अधिग्रहण किया, जिससे टाटा समूह का अंतर्राष्ट्रीय विस्तार हुआ। टाटा Ratan Tata के कार्यकाल में TCS Tata consultancy services एक बड़ी आईटी कंपनी के रूप में उभरी और आज यह दुनिया की अग्रणी आईटी सेवाओं में से एक है। Ratan Tata का नाम सिर्फ उद्योग के क्षेत्र में ही नहीं, बल्कि सामाजिक कार्यों में भी सम्मान से लिया जाता है। उन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास के क्षेत्रों में भी उल्लेखनीय योगदान दिया है। उनका मानना है कि उद्योगों का कर्तव्य केवल मुनाफा कमाना नहीं, बल्कि समाज के विकास में भी योगदान देना है। Ratan Tata आज तक अविवाहित हैं। वे अपने निजी जीवन को बहुत ही निजी रखते हैं। उन्हें किताबें पढ़ने, संगीत सुनने और अपने कुत्तों के साथ समय बिताने का शौक है।
वे अपनी सादगी और ईमानदारी के लिए जाने जाते हैं और इसीलिए वे भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में प्रशंसा के पात्र हैं। Ratan Tata को उनके योगदान के लिए कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। उन्हें 2000 में पद्म भूषण और 2008 में पद्म भूषण जैसे भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय सम्मान भी प्राप्त हुए हैं। Ratan Tata हमेशा नैतिकता, सादगी और कड़ी मेहनत में विश्वास रखते हैं। उनका कहना है, I don't believe in taking right decisions and then making them right. उनका जीवन यह सिखाता है कि चाहे कितनी भी कठाइयाँ कठिनाइयाँ आएँ, अगर इरादे मजबूत हों तो किसी भी लक्ष्य को हासिल किया जा सकता है। Ratan Tata आज भी एक प्रेरणा स्रोत हैं, खासकर युवा उद्यमियों के लिए। उनका जीवन उनका जीवन सादगी, नैतिकता और निस्वार्थ सेवा का अद्वितीय उदाहरण है। तो दो, दोस्तों ये थी आज की वीडियो जो कि काफ़ी इंस्पिरेशनल है, मोटिवेशनल है। आशा करती हूँ कि आज की वीडियो आपको आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। आप बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हुए होंगे ये वीडियो देखकर। इस तरह के ऐसे ही इंस्पिरेशनल वीडियोस और मोटिवेशनल वीडियोस लेकर आती रहूँगी आप सभी के सामने ऑनलाइन फ्यूचर टेक किंगडम पर। चलिए अब रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, फिर मिलेंगे नेक्स्ट कुछ ऐसे ही अच्छे से कंटेंट के साथ। Till then bye bye, take care, love you all.